यहाँ पे मैंने लिया है एक कप बेसन और उसमें मैं बारीक काट के कुछ सब्जियाँ डाल दूँगी। आपको जो पसंद है वो डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने प्याज बारीक चॉप किया है, उसमें थोड़ा सा गोभी को बारीक चॉप किया है, हरा धनिया, हरा मिर्चा, थोड़ी सी शिमला मिर्च है और चाहे तो आप गाजर, टमाटर सब कुछ ऐड कर सकते हैं और ऊपर से थोड़ा हरा धनिया और डाल देंगे। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसमें थोड़े से मसाले जाएंगे। यहाँ पे मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल रही हूँ। उसके बाद थोड़ा सा जा, जाएगा गरम मसाला, थोड़ा सा हल्दी और उसके बाद थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च। ये सब डालने के बाद इसमें थोड़ा सा डालेंगे बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसमें थोड़े-थोड़े पानी डालने के बाद एक बैटर बनाना है, जैसा हम लोग नॉर्मली बनाते हैं चीला बनाने के लिए या डोसे का बैटर जैसा होता है, बस वैसे ही इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे मिक्स करना है। और उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और इसमें जो भी सब्जियां हैं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जो बच्चे खाना पसंद नहीं करते, तो उसे भी आप इसमें ग्रेट करके डाल सकते हैं। साथ में मैंने इसमें जीरा भी डाल दिया है। अब इसे रख देंगे साइड में। और यहाँ पे मैंने लिया है टमाटर। टमाटर को मैं ऐसे स्लाइस में कट करूँगी और आप चाहें तो इस टाइम पे टमाटर के साथ में और भी चीज़ें ले सकते हैं, जैसा कि प्याज, शिमला मिर्च को भी इस तरह से काट के यूज़ कर सकते हैं। गैस पे मैंने एक पैन रखा है, उस पर थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और उसके बाद इसमें हम टमाटर के टुकड़े रख देंगे। यहाँ पे मैं बस तीन ही स्लाइस रख रही हूँ क्योंकि टमाटर की साइज़ बड़ी थी। उसके ऊपर से ये जो बैटर मैंने रेडी किया था वो डाल देंगे ताकि जो टमाटर है वो अच्छे से कवर हो जाए। और ये बनाते समय गैस की हीट को बिल्कुल लो पे रखना है। और ये, अ, बैटर मैंने इस पे डाल दिया है। अब इस पे लिड लगा देंगे, थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ देंगे। उसके बाद इसका ढक्कन हटा देंगे और इसे हम दूसरी साइड पलट देंगे। और ये आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो ऊपर से थोड़ा सा आप चाहे तो घी, बटर, ऑयल जो भी पसंद करते हो वो इस पर ग्रीस कर दीजिए। थोड़े टाइम के लिए और इसे ढक देना है। धीमी धीमी आंच पे इसे पकाना है ताकि ये अच्छे से पक जाए। और ये आप देख सकते हैं ढक्कन को मैंने हटा दिया है और उसके बाद थोड़ी देर के लिए फिर से इसे कवर कर दिया था पलट के। और ये आप देख सकते हैं तो ये बेसन और टमाटर का जो चीला है या बेसन टमाटर की recipe जो भी है वो बन के बिल्कुल तैयार है। और उसके बाद इसे मैंने एक प्लेट में निकाल दिया है, साइड में रख दी है हरी चटनी। गर्मा गर्म ये नाश्ता तैयार है, बहुत ही tasty है। video अच्छी लगी है तो like करें और चैनल को subscribe करें और share करें ज़्यादा से ज़्यादा। मैं मिलूँगी नेक्स्ट video में। बाय।